हेलो मित्रों, मैं उस channel ka host और aapka dost सुमित, और आज मैं आपको एक बहुत ही खौफनाक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। और यह कहानी हमारे एक सब्सक्राइबर की है जिनके साथ ये डरावनी घटना हुई थी। तो अब चलते हैं story की तरफ। इस story का टाइटल है सुनसान सड़क पे मेरे पीछे कौन था। मेरा नाम Rakesh Ranjan है और मैं अपने जीवन में हुई एक सच्ची घटना को आप सभी के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, यह बात है लगभग आज से दस साल पहले की। उस टाइम में मैं कॉलेज में पढ़ाई करता था और साथ ही साथ गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की भी तैयारी करता रहता था। एक दिन मैं एसएससी के एग्ज़ाम देने आगरा गया। दिसंबर का महीना था और कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। मेरा एग्ज़ाम थर्ड शिफ्ट में तीन बजे था। लगभग शाम के चार बजे मेरा एग्ज़ाम ख़त्म हुआ। मैं तुरंत वहाँ से लगभग एक किलोमीटर पैदल चलते हुए बस अड्डे पर पहुँचा तो देखा कि वहाँ से गाज़ियाबाद तक की बस मिल ही नहीं रही थी। इसी खोजबीन में शाम के लगभग साढ़े पाँच बज गए, तब जाकर मुझे गाज़ियाबाद जाने वाली बस मिली। मैं बस में थका हारा अपनी सीट पर बैठा और ईयरफोन में नाइन्टीज़ के गाने लगा के सुनने लगा। मैंने जब खिड़की से बाहर देखा तो अब कुहासा छाने लगा था और ठंडी हवा भी महसूस हो रही थी। तभी मैंने उत्सुकतावश कंडक्टर से पूछा कि भाई साहब, गाज़ियाबाद पहुंचने में कितना टाइम लगेगा? तो उस कंडक्टर ने बताया कि लगभग पाँच घंटे लग जाएंगे। मैंने जब अपनी घड़ी में टाइम देखा तो शाम के लगभग छः बज रहे थे। टाइम देखने के बाद मैंने हिसाब लगाया कि मैं गाज़ियाबाद रात के लगभग ग्यारह बजे पहुंचूंगा, लेकिन वहाँ से चार किलोमीटर दूर मुझे अपने घर भी जाना पड़ेगा और उस टाइम में कोई गाड़ी भी नहीं मिलेगी। मैं इसी उधेड़बुन में खोया था कि बगल में बैठे एक अधेड़ उम्र के आदमी ने मुझे टोका, क्या बात है बेटा, कुछ परेशान से लग रहे हो? मैं एक अनजान आदमी के इस अप्रत्याशित प्रश्न से एकदम से हड़बड़ा गया और मैंने मुस्कुराते हुए उनसे कहा, कुछ नहीं अंकल, बस ऐसे ही। अंकल के साथ और भी कुछ बातों पर चर्चा होने लगी। तभी अंकल बातों ही बातों में अपने गांव की horror story सुनाने लगे और मैंने उनकी इस story को इतने ध्यान से सुना कि वो story मुझे भी याद हो गई। दोस्तों, अगर मैंने कॉलेज में प्रोफेसर का लेक्चर इतनी ध्यान से सुना होता तो मैं शायद कॉलेज टॉप कर लेता। बाय the way, बातों ही बातों में मैं अपने शहर गाज़ियाबाद पहुंच गया। मैंने अंकल को बाय कहा और वही बस अड्डे पे उतर गया। जब मैंने अपनी घड़ी की ओर देखा तो रात के साढ़े ग्यारह बज रहे थे। जब मैंने आगे रोड की ओर नज़र डाली तो इक्का दुक्का ही वाहन आते जाते दिख रहे थे। ऐसे में गाड़ी मिलनी मुश्किल थी, तो मैंने भगवान का नाम लेकर पैदल ही अपने घर की ओर चलना शुरू कर दिया।
रोड पूरी तरह से सुनसान थी और दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें रात के सन्नाटे को भंग कर रही थी। चारों तरफ़ घना कोहरा छाया हुआ था और मैं रोड के किनारे से होते हुए स्ट्रीट लाइट की रोशनी में तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। तभी मुझे अपने पीछे से एक आवाज़ आई, छन छन। मैंने तुरंत पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। मुझे लगा कि ये आवाज़ शायद मेरी तेज़ी से चलने के कारण मेरे बैग की चैनों के आपस में टकराने से आ रही होगी। मैंने ज़्यादा देर ना करते हुए तेज़ी से आगे बढ़ना शुरू किया, लेकिन तभी मेरे कुछ दूर चलते ही वही आवाज़ फिर सुनाई पड़ी। अब की बार मैंने उस आवाज़ को ध्यान से सुना। वो पायल की आवाज़ें थी, लेकिन मन का वहम दूर करने के लिए मैंने अपने बैग के चैनों को हिलाकर उसकी आवाज़ सुनी, लेकिन वो पीछे से आ रही आवाज़ से बिल्कुल डिफरेंट थी। तभी उस रात के सन्नाटे को चीरती हुई वही आवाज़ फिर से गूंजी। अब की बार ऐसा लग रहा था कि कोई तेज़ी से मेरी तरफ़ दौड़ता चला आ रहा है। मैंने देखा कि पीछे घने कोहरे में से कोई भयानक औरत तेज़ी से मेरी तरफ़ दौड़ती चली आ रही है। मैंने उसे देखते ही बहुत तेज़ी से हनुमान चालीसा पढ़ते हुए भागना शुरू किया। पीछे से वो छन छन की आवाज़ मेरे रोंगटे खड़े कर रहे थे। तभी पीछे से उसके भयानक हंसने की आवाज़ भी आने लगी, लेकिन मैंने अपने दौड़ने की रफ्तार को कम नहीं होने दिया। मुझे दौड़ते देख आसपास के कुत्ते मुझ पर भौंकते हुए पीछे पीछे दौड़ने लगे। लगभग 20 से 25 मिनट तक दौड़ने के बाद मैं अपने गाँव में पहुँच गया, लेकिन फिर भी मैं उस वक्त तक दौड़ता रहा जब तक कि मैं अपने घर तक नहीं पहुँच गया। घर पहुँचते ही मैंने घर का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से नॉक किया। तभी माँ ने दरवाज़ा खोला और दरवाज़ा खोलते ही मैंने झट से अंदर घुसकर दरवाज़ा बंद कर लिया और बुरी तरह हाँफने लगा। माँ मुझे इस हालत में देखकर बहुत घबरा गई और सिर पे हाथ फेरते हुए पूछने लगी कि क्या बात है बेटा, क्या हो गया तुझे? मैं कुछ कह पाता कि तभी मुझे चक्कर आ गया और मैं बेहोश हो गया। अगले दिन दोपहर में मेरी आँख खुली। मैंने महसूस किया कि मेरा पूरा शरीर बुखार से तप रहा था और माँ मेरे पास बैठी मेरे सिर पे बार बार पट्टी को पानी से गीला करके रख रही थी, जिससे कि मेरा बुखार कुछ कम हो जाए। पिछली रात को दौड़ने की वजह से मेरे पैर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहे थे। हालाँकि मेरी माँ की दुआ और उनकी द्वारा अच्छी देखभाल के कारण मैं लगभग एक हफ़्ते में ही स्वस्थ हो गया। तो दोस्तों, उसकी बात से मैं कभी भी रात में उस रास्ते से नहीं गुजरा, लेकिन उस रात में जैसे दौड़ा था, अगर मैंने ओलंपिक में वैसे दौड़ा होता तो अपने देश के लिए ज़रूर गोल्ड मेडल ले आता।
लेकिन आज भी वो घटना जब याद आती है तो मेरा रोम रोम सिहर उठता है। तो दोस्तों, ये थी हमारे एक सब्सक्राइबर के साथ घटी एक सच्ची भूतिया घटना। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपके पास भी कोई स्टोरी है तो हमें इंस्टाग्राम पे ज़रूर भेजें, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है।